क्या है डिजिटल रुपया, कैसे आप कर सकते हैं इसका इस्तेमाल, जानिए हर सवाल का जवाब। बदल गया जमाना, अब नहीं रखने होंगे पॉकेट में note. Reserve bank of India ने 1 नवंबर 2022 से digital currency पूरे देश में लॉन्च कर दिया है, यानी अब कैशलेस होने की बारी आ गई है। क्या है digital currency, अब आपको इसके बारे में बताते हैं। digital currency एक नोट की तरह है, लेकिन नोट को हम हाथ में, पर्स में लेकर घूम सकते हैं, मगर digital currency का प्रयोग हम ऑनलाइन माध्यम से कर सकते हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 9 बैंकों के साथ मिलकर इसको लॉन्च कर दिया है। अब सवाल यह उठता है कि digital currency की जरूरत क्यों पड़ी और इसके क्या फायदे हैं। तो सबसे पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि digital currency के माध्यम से सरकार आसानी से यह पता लगा सकेगी कि कहां और किसके पास कितने पैसे मौजूद हैं। काला धन पर लगेगी रोक, ट्रांजैक्शन की लागत में कमी आएगी, नोट छापने का खर्च बचेगा और कमर्शियल बैंक के ऊपर से निर्भरता घटेगी। ब्लॉकचेन आधारित डिजिटल रुपया को दो तरह से लॉन्च किया गया है, पहला होलसेल ट्रांजैक्शन और दूसरा रिटेल यानी आम पब्लिक के लिए। अब आपको भुगतान के लिए एक और नया विकल्प मिलने वाला है। अब आपको बताते हैं कि आम लोग इसका उपयोग किस प्रकार से करने वाले हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जल्द ही इसके लिए एक मोबाइल ऐप लाने वाला है, जिसकी सहायता से आप digital currency का इस्तेमाल कर सकेंगे। rbi की digital currency ई रुपया आने के बाद आपको अपने पास कैश रखने की जरूरत नहीं है, नहीं पड़ेगी या फिर बहुत कम पड़ेगी। जल्द ही यूपीआई से भी जोड़ दिया जाएगा ताकि आप पेटीएम, फोन पे की तरह digital currency का इस्तेमाल कर सकेंगे। ई रुपया को आप अपने मोबाइल वॉलेट में रख सकेंगे। इसके अलावा यूजर्स इसे बैंक मनी और कैश में आसानी से कन्वर्ट भी करा सकेंगे। सबसे बड़ी बात इस डिजिटल रुपया का सर्कुलेशन का है, जो पूरी तरह से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के नियंत्रण में होगा। digital currency आने से सरकार के साथ साथ आम लोग और बिजनेस के लिए लेन देन की लागत में कमी आएगी। हालांकि इसे digital currency के आने के बाद देश की मौजूदा भुगतान प्रणालियों में कोई प्रकार का बदलाव नहीं होगा। आप किसी को भी पेमेंट करने के लिए digital currency का इस्तेमाल कर सकते हैं और करेंसी नोट से इसे बदला भी जा सकेगा। हम जिस प्रकार से ऑनलाइन अपना बैंक अकाउंट बैलेंस चेक करते हैं या मोबाइल वॉलेट चेक करते हैं, इसी प्रकार से ई रुपया को भी चेक किया जा सकेगा। अब आप सोच रहे होंगे कि डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड और यूपीआई होने के बावजूद भी digital currency की जरूरत क्यों पड़ी और इसमें क्या अंतर है। तो मैं बताना चाहूंगा कि digital currency आपको टोकन के माध्यम से मिलेगा या कैश की तरह इस्तेमाल होगा, और तो और rbi की वही गारंटी इस पर होगी जो एक नोट पे होती।